साथ क्यों, आज गंगा विलास कुरुच की शुरुवात होना भी एक साधारन गटना नहीं है, जैसे कोई देश जब अपने दम पर सैटेलाइट को अंत्रिक्ष में स्थाबित करता है, तो वो उस देश की तकनीकी छम्गता को दिखाता है, वैसे ही 32 किलोमिटर से जादा लंबा ये सफर भारत में इनलेंड वोटरवे के विकास, नदी जलमार्गों के लिए बन रहे आदुनिक संसाधनों का एक जीता जागता उधारन है, 2014 से पहले देश में वोटरवे का थोड़ा बहुत ही उप्योग होता था, ये हाल तब था जब भारत में वोटरवे के माध्यम से व्यापार का हजारों साल पुराना इतिहास था, 2014 के बाद से भारत अपनी इस पुरातन ताकत को आधुनिक भारत के ट्रांस्पोर्ट सिस्टिम की बड़ी शक्ति बनाने में जूटा है, हमने देश की बड़ी नदियों में नदी जलमार्गों के विकास के लिए कानून बनाया है, विश्त्रत एक्षन प्लान बनाया है, 2014 में सिर्फ पांच राष्ट्रिय जलमार्ग देश में थे, आज 24 राज्यों में 111 राष्ट्रिय जलमार्गों को विक्सित करने पर काम हो रहा है, इन में से लगभग दो दर्जन जलमार्गों पर सेवाई अभी चल रही है, आठ वर्ष पहले तक सिर्फ तीस लाख मेट्रिक टन कार्गों ही नदी जलमार्गों से ट्रांस्पोर्ट होता था, आज ये केपिसिटी तीन गुना से भी अधिक हो चुकी है, नदी जलमार्गों का इस्तिवाल करने वाले लोगों की संक्या भी लगातार बढ़ रही है, इसमें भी गंगा पर बन रहा ये नेश्लल वाटरवे पूरे देश के लिए एक मोडिल की तरह विक्सित हो रहा है, आज ये वाटरवे, ट्रांसपोर्ट, ट्रेड और टुरिजम तीनों के लिए एक महत्वपूर्ण माध्यम बन रहा है,